हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study point with KK पर। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Computer Software. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Software के बारे में जानेंगे, जैसे कि software क्या होता है, Software कितने प्रकार का होता है, application Software क्या है, system software क्या है, इन सभी के बारे में हम जानेंगे। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Software क्या है? दोस्तों, Software निर्देशों तथा प्रोग्रामों का एक समूह होता है जो computer को किसी कार्य को पूरा करने का निर्देश देता है। Software प्रोग्रामों, नियम व क्रियाओं का वह समूह है जो computer सिस्टम को नियंत्रित करता है तथा computer के विभिन्न हार्डवेयर के बीच समन्वय स्थापित करता है। वहीं दोस्तों, अगर दूसरे शब्दों में कहें तो computer प्रोग्रामों का वह समूह है जो computer की कार्यप्रणाली को नियंत्रित करता है, Software कहलाता है। यानी कि दोस्तों, Software डाटा, प्रोग्राम, इंस्ट्रक्शन आदि का कलेक्शन होता है जो कि पहले से बताए गए निर्देशों के हिसाब से अलग-अलग कार्यों को करता है। Software computer का महत्वपूर्ण भाग होता है, इसके बिना हम computer पर कोई भी कार्य नहीं कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों, जो आपका Software होता है ये computer का महत्वपूर्ण भाग होता है, इसके बिना हम computer पर कोई भी कार्य नहीं कर सकते हैं। Software के बिना आपका computer एक खाली डिब्बे के समान होता है। दोस्तों, Software computer का वह भाग होता है जिसे हम ना तो देख सकते हैं और ना ही इसे हम छू सकते हैं। दोस्तों, जो आपका Software होता है इसको प्रोग्रामर्स के द्वारा असेंबली लैंग्वेज या हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा जाता है। लेकिन दोस्तों, जो आपका computer होता है यह केवल मशीन लैंग्वेज को ही समझता है, ये ना तो असेंबली लैंग्वेज को समझता है और ना ही हाई लेवल लैंग्वेज को समझता है। जो आपका computer होता है ये केवल मशीन लैंग्वेज को ही समझता है। और वहीं दोस्तों, जो आपके प्रोग्राम्स या Software होते हैं इनको असेंबली लैंग्वेज या हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा जाता है। दोस्तों, इन प्रोग्राम्स को मशीन लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने के लिए ट्रांसलेटर का उपयोग किया जाता है, जैसे आपका कंपाइलर हो गया, इंटरप्रेटर हो गया, असेंबलर हो गया, इन सभी का उपयोग हम करते हैं। दोस्तों, Software किसी भी computer का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है, इसके बिना आप computer पर कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, यूजर्स यानी हम किसी भी हार्डवेयर को सीधा एक्सेस नहीं कर सकते हैं, उसके लिए हम Software का उपयोग करते हैं। यानी कि दोस्तों, जो आपका Software होता है वो यूजर को computer पर कार्य करने की क्षमता को प्रदान करता है। Software के बिना हम computer पर कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, अलग-अलग कार्य को करने के लिए हम अलग-अलग Software का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों आपका टाइप ऑफ Software.
Software के प्रकार। दोस्तों, Software मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला आपका System Software, दूसरा आपका application Software और तीसरा है आपका यूटिलिटी Software. दोस्तों, System Software दो प्रकार के होते हैं। पहला आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरा आपका लैंग्वेज ट्रांसलेटर। वहीं पे दोस्तों अगर हम ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो जो आपका विंडोज़ होता है, लाइनक्स, यूनिक्स, उबंटू, एंड्रॉयड, ये सभी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर लैंग्वेज ट्रांसलेटर की बात करें तो जो आपका कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर, ये सभी आपके लैंग्वेज ट्रांसलेटर के अंतर्गत आते हैं। वहीं पे दोस्तों application Software में जो आपका वर्ड प्रोसेसिंग Software होता है, स्प्रेडशीट Software होता है, आपका डेटाबेस Software होता है, ग्राफिक्स होता है आपका, जैसे कोरल ड्रा, फोटोशॉप, पेजमेकर आदि, ये सभी आपके application Software के अंतर्गत आते हैं। वहीं पे दोस्तों यूटिलिटी Software के अंतर्गत जो आपके antiviruses, disk defragmenter, disk cleaner, file manager, ये सभी आपके यूटिलिटी Software के अंतर्गत आते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। आगे अब हम एक एक करके इन सभी के बारे में जानेंगे। पहला है आपका System Software. दोस्तों System Software किसी भी computer सिस्टम का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है। System Software एक ऐसा Software होता है जो हार्डवेयर को मैनेज एवं कंट्रोल करने का कार्य करता है। System Software वे Software होते हैं जो computer सिस्टम को नियंत्रित और व्यवस्थित रखने का कार्य करते हैं। यानी कि दोस्तों System Software वे Software होते हैं जो हमारे computer के हार्डवेयर को मैनेज एवं कंट्रोल करने का काम करते हैं। System Software computer तथा उपयोगकर्ता के बीच मध्यस्थ का कार्य करता है। यानी कि दोस्तों जो आपका System Software होता है वो हार्डवेयर और यूजर के बीच इंटरेक्शन का कार्य करता है। System Software एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो computer सिस्टम को चलाने और मैनेज करने के लिए उपयोग किया जाता है। System Software किसी भी computer सिस्टम का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है। इसके बिना यूजर computer पर किसी भी कार्य को नहीं कर सकता। System Software दूसरे Software को चलाने के लिए एक प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराता है। यानी कि दोस्तों जो आपका System Software होता है ये यूजर को application Software को यूज़ करने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराता है जिस पे यूज़र अनेक प्रकार के एप्लीकेशन को यूज़ करता है। दोस्तों System Software आपका दो प्रकार का होता है। पहला आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरा आपका लैंग्वेज ट्रांसलेटर।
पहला है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम Software होता है जो computer तथा यूजर के मध्य इंटरफेस का कार्य करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम निर्देशों व प्रोग्रामों का एक समूह होता है जो स्टोरेज डिवाइस में स्टोर रहता है। computer के ऑन होने के बाद ऑपरेटिंग सिस्टम computer में लोड होने वाला पहला प्रोग्राम होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम किसी भी computer में होने वाली सभी क्रियाओं को कंट्रोल एवं मैनेज करने का काम करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम किसी भी computer का मुख्य Software होता है। इसके बिना किसी भी काम को करना मुश्किल होता है। यानी कि दोस्तों, जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होता है यह computer का मेन Software होता है। इसके बिना यूज़र computer पर किसी भी कार्य को नहीं कर सकता। ऑपरेटिंग सिस्टम में आपके सिस्टम बूट प्रोग्राम आदि होते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम दो प्रकार के होते हैं। पहला आपका सी यू आई, जिसका पूरा नाम होता है करेक्टर यूजर इंटरफेस। दूसरा है आपका जी यू आई, जिसका पूरा नाम होता है graphical user interface. C U I दोस्तों आपका कमांड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है और वहीं पे दोस्तों जो आपका जी यू आई होता है यह ग्राफिकल बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। वहीं पे दोस्तों अगर हम ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल की बात करें तो आपका विंडोज़ हो गया, लाइनक्स हो गया, यूनिक्स, डॉस, एंड्रॉयड, उबंटू, ये सभी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण हैं। दूसरा है आपका लैंग्वेज ट्रांसलेटर। लैंग्वेज ट्रांसलेटर भी आपका एक सिस्टम Software होता है। लैंग्वेज ट्रांसलेटर तीन प्रकार के होते हैं। पहला आपका कंपाइलर, दूसरा इंटरप्रेटर, तीसरा आपका असेंबलर। कंपाइलर का उपयोग हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करना होता है। वहीं पे दोस्तों इंटरप्रेटर का भी कार्य हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को मशीन लेवल लैंग्वेज में या बाइनरी में बदलने के लिए किया जाता है। असेंबलर का उपयोग असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है आपका application Software. Application Software का उपयोग किसी विशिष्ट कार्य को करने के लिए किया जाता है। Application Software यूजर की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए डिजाइन किया जाता है। Application Software ऐसे प्रोग्राम होते हैं जो यूजर के लिए बनाए जाते हैं। यानी कि दोस्तों Application Software वे Software होते हैं जिनका उपयोग यूजर अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए करता है। अलग-अलग कार्यों को करने के लिए हम अलग-अलग application Software का उपयोग करते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर हमें डॉक्यूमेंट बनाना है तो उसके लिए हम वर्ड प्रोसेसिंग Software का उपयोग करते हैं। प्रेजेंटेशन बनाना है तो इसके लिए हम एम एस पावर पॉइंट का उपयोग करते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर हमें मार्कशीट वगैरह बनाना है तो उसके लिए हम एम एस एक्सेल या लिब्रे ऑफिस कैल्क का उपयोग करते हैं। यानी कि दोस्तों हमें अलग-अलग कार्यों के लिए अलग-अलग application Software का उपयोग करना पड़ता है। एक ही application Software पे हम सारा काम नहीं कर सकते हैं। जैसे दोस्तों हमें म्यूजिक सुनना है तो उसके लिए हम म्यूज़िक प्लेयर एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। वीडियो देखना है तो इसके लिए हम वीडियो प्लेयर एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। यानी कि दोस्तों अलग-अलग कार्य को करने के लिए हम अलग-अलग application Software का उपयोग करते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर हम application Software के एग्जाम्पल की बात करें तो आपका वर्ड प्रोसेसिंग Software हो गया, स्प्रेडशीट Software हो गया, डेटाबेस Software हो गया, ग्राफिक्स Software हो गया। ये सभी दोस्तों आपके application Software के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है दोस्तों आपका यूटिलिटी Software. यूटिलिटी Software वे Software होते हैं जो computer को रिपेयर एवं computer की कार्य क्षमता को बढ़ाते हैं तथा उसे कार्यशील बनाने में मदद करते हैं। यूटिलिटी Software का काम computer सिस्टम को कॉन्फ़िगर करना, मेंटेन और ऑप्टिमाइज़ करना होता है। यानी कि दोस्तों जो आपके यूटिलिटी Software होते हैं ये हमारे computer सिस्टम को मेंटेन रखते हैं और ऑप्टिमाइज़ करते हैं और उन्हें सुरक्षा प्रदान करते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो आपका हो गया disk defragmenter, antiviruses program, disk cleaner, file manager आदि। ये सभी आपके यूटिलिटी Software के एग्जाम्पल हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा System Software और application Software में अंतर, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।